Welcome friends, welcome to my YouTube channel mining classroom with Tulsidas Vishwakarma में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, ये हमारा नौवा नौवा वीडियो है, नाइन्थ वीडियो है, जिसमें हम लोगों ने इसके पहले बात किए थे माइनिंग एग्जामिनेशन सेवन में एक्सप्लोसिव और उसके यूज़ और उसके ट्रांसपोर्ट के बारे में, सीएमआर और एमएमआर में जो प्रोविजंस दिए गए हैं उसके बारे में हम लोगों ने उसकी हेडलाइंस को पढ़ा है, उसके टाइटल को पढ़ा है और आज हम लोग उसी सीरीज़ में आगे चलते हुए हम लोग एक एक रेगुलेशन को डिटेल में लेंगे और सीएमआर में और एमएमआर में क्या तुलना करेंगे और क्या चीज़ किस में है किस में नहीं है, ये हम लोग अलग से देखेंगे। क्या प्रोविजंस अलग-अलग दोनों उसमें दिए गए हैं, ये इस बारे में हम लोग बात करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। उसके पहले मेरा चैनल को आप लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि पूरी एनर्जी से अगला वीडियो आपको मिल सके। सो शुरू कर। कोल माइंस रेगुलेशन 183 और मेटल माइंस रेगुलेशन 153 में type of explosive to be used in mine इस नाम से एक रेगुलेशन है, जिसमें ये प्रोविज़न दिए गए हैं कि <clears throat> खान के मालिक, एजेंट या मैनेजर के द्वारा उपलब्ध कराए गए बारूद के अलावा कोई अन्य बारूद खान में उपयोग में नहीं लाया जाएगा। <clears throat> उपलब्ध कराया गया बारूद अच्छी क्वालिटी का और अच्छी स्थिति में या अच्छी कंडीशन में होगा। ये सीएमआर और एमएमआर दोनों में कॉमन है। और देखिए साइड में इंग्लिश में लिखा हुआ है, वो स्लाइड में आप पढ़ सकते हैं। और मैं आपको चूँकि अधिकतर एग्जामिनेशन हिंदी में ही होते हैं और लोग हिंदी में ही कंडक्ट करते हैं, तो इसलिए मैं आपको हिंदी में समझाता जाता हूँ। चलिए अगली slide. C M R one eighty three में ये अलग से दिया गया है, ये मेटल माइंस रेगुलेशन का पार्ट नहीं है, <clears throat> जिसमें ये दिया गया है कि कोई भी बारूद, फ्यूज या डिटोनेटर को छोड़कर कोई भी अन्य बारूद को तब तक प्रयोग में नहीं किया जाएगा जब तक वह कार्टेज के शेप में ना हो। ये अलग से दिया गया है मेटल कोल माइंस रेगुलेशन में। परंतु ओपन कास्ट माइंस की स्थिति में साइड मिक्स साइड मिक्स स्लरी और emulsion explosive, ammonium nitrate fuel oil का प्रयोग कर सकते हैं अगर वह कार्टेज की स्थिति में नहीं होगा तब भी तभी हम कर सकते हैं उसको। ये ये कोल माइंस रेगुलेशन में अलग से दिया गया है।
C M R one eighty three में और दिया गया है एक्सप्लोसिव कार्ट्रिज जिस रूप में प्राप्त होंगे उसी रूप में उनका उपयोग किया जाएगा। और लिक्विड ऑक्सीजन एक्सप्लोसिव का खान में उपयोग नहीं किया जाएगा। ये C M R one eighty three में और दिया गया है। M M R one fifty four और C M R one eighty four, इसमें Storageof Explosive के नाम से एक कॉमन रेगुलेशन है। इसमें यह दिया गया है कि कोई भी मालिक, एजेंट या मैनेजर अपनी जा, अपनी स्वयं या किसी अन्य व्यक्ति को अपनी जानकारी में mine के प्रीमाइसिस में या mine के परिसर में बारूद रखने नहीं देंगे जब तक कि वह इंडियन एक्सप्लोसिव एक्ट 1884 के क्लास 4 में दिए गए प्रोविजंस का पूरी तरह से पालन ना करता हो। इसका दूसरा पॉइंट ये है कि इंडियन एक्सप्लोसिव एक्ट के 1884 के क्लास 4 में दिए गए या बताए गए भवन के अलावा किसी अन्य बिल्डिंग में या परिसर में न बारूद लिया जाएगा और ना ही रखा जाएगा। इस तीसरा पॉइंट ये है कि भूमिगत भूमिगत खान में या अंडरग्राउंड खान में बारूद का भंडारण नहीं किया जाएगा जब तक उसे लिखित अनुमति चीफ इंस्पेक्टर और उनके द्वारा बताए गए आदेशों और शर्तों का पालन जरूर कर लिया जाए, कर लिया गया हो और वे सब मैगजीन्स या मैगजीन इंडियन एक्सप्लोसिव एक्ट 1884 की क्लास 4 के अनुरूप बनी और लाइसेंस प्राप्त होंगी। चौथा पॉइंट यह है, ऐसा प्रत्येक लाइसेंस जो लाइसेंसिंग अथॉरिटी द्वारा एक्सप्लोसिव एक्ट 1884 की धारा 4 के अंतर्गत के प्रावधानों के अंतर्गत दिया गया है, है या इशू किया गया है, मैगजीन के कार्यालय में रखा जाएगा या उसकी ट्रू कॉपी रखी जाएगी।
ये हुआ इस Storageof Explosive का अंतिम अंतिम पॉइंट। और अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे कि इसी से आगे वाले जो रेगुलेशंस हैं उनको हम पूरा डिटेल में फिर और सीएमआर और एमएमआर में जो जो प्रोविजंस हैं और जो उसमें नहीं हैं उनको दोनों को अलग अलग देखेंगे और डिटेल में बात करेंगे। सो आज के वीडियो में इतना ही। और अगर आपने चैनल को अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ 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 इसको ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कर दें ताकि मुझे थोड़ी एनर्जी मिले और मैं अगला वीडियो आपको बना के दे सकूं। सो वेट कीजिए मेरे अगले वीडियो का। Mining Examination 9।